हेलो वेलकम बैक गाइस, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी फॉर stock.
हाय गाइस, एक बार फिर से आपका स्वागत है निफ्टी बैंक निफ्टी के एनालिसिस के अंदर। देखो लास्ट हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, मार्केट जब क्लोज हुई थी फ्राइडे को, तब इसमें आपने डिस्कस किया था इस वीडियो के अंदर डिटेल के अंदर। मार्केट क्लोज होते के साथ ही फ्राइडे को एनालिसिस आया था, इसमें समझाया गया था कि मार्केट के अंदर गिरावट का मेन कारण क्या है और मार्केट में आगे कितना गिरावट होने की संभावना है। उसके लिए हमने आपसे कहा था कि हम लोग आपके लिए संडे को एक फ्रेश एनालिसिस लेकर के आएंगे, जिसके अंदर हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे कि मार्केट के अंदर गिरावट क्यों हुई। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम सीधा हम लोग आते हैं मुद्दे की बात पर कि लास्ट मार्केट में क्या हुआ, देन उसके बाद नेक्स्ट का जो सिनेरियो बन रहा है मार्केट का वो कैसा बन रहा है। तो शुरुआत करेंगे सबसे पहले सीधा हम लोग चार्ट से। आप देखो 22,800 के लेवल के आसपास से ही गिरावट हुई निफ्टी के अंदर, करीब 400 पॉइंट्स की गिरावट हुई, जिसके बारे में हमने डिस्कस भी किया था। बैंक निफ्टी उनचास हज़ार छः सौ के लेवल से फॉल आया करीब 1000 पॉइंट्स का। एंड फिर निफ्टी बाईस हज़ार एक सौ छत्तीस से गिरावट आई बाईस हज़ार सात सौ के लेवल तक, इक्कीस हज़ार सात सौ के लेवल तक यहाँ पर फॉल आया, जिसके बारे में हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस भी किया था कि फॉल जो है हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता है। निफ्टी ने जो हाई बनाया था बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे का बनाया, लो मारा बाईस हज़ार तीन सौ अड़तालीस का। बैंक निफ्टी ने लो बनाया अड़तालीस हज़ार छः सौ उनसठ का, यानी अड़तालीस हज़ार छः सौ के लेवल को सपोर्ट किया। फिर निफ्टी ने जो लो बनाया वो बनाया था इक्कीस हज़ार सात सौ के लेवल का, और हाई था बाईस हज़ार एक सौ छत्तीस का। अब देखो जिन लोगों ने लास्ट वीडियो देखा होगा उनको क्लियरली समझाया गया था कि बाईस हज़ार आठ सौ जाएगा निफ्टी, उसके आसपास भी आता है, वहां से आप सेल करना स्टार्ट कर सकते हो। और जिसने भी यहाँ बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे के आसपास आते ही सेल करने की हिम्मत जुटाई होगी, बाईस हज़ार आठ सौ पचास का स्टॉप लॉस लेकर के डेफिनेटली उसने मिनिमम हंड्रेड पॉइंट्स तो कैप्चर कर ही लिए होंगे। देखो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि आप तीन सौ पॉइंट्स निफ्टी के अंदर कैप्चर करो या फिर पूरे के पूरे चार सौ पॉइंट आप कैप्चर करो। हाँ ये पॉसिबल है कि आपने फिफ्टी पॉइंट कैप्चर करे, देन उसके बाद आपने प्रॉफिट बुक किया, देन अगेन आपने फिर नेक्स्ट ट्रेड में ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स बुक किए, देन अगेन नेक्स्ट ट्रेड में आपने टेन पॉइंट्स लिए। इस तरीके से डेफिनेटली प्रैक्टिकली पॉसिबल है, बट इस तरह से पॉसिबल नहीं है कि आपने बाईस हज़ार आठ सौ पर पुट को लॉन्ग किया, यानी पुट आपने बाय किया और बाईस हज़ार सात सौ तक आप लोग, बाईस हज़ार चार सौ तक आप लोगों ने एग्जैक्ट वेट किया। ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अगर कोई आपसे कोई कहता है कि उसने कैप्चर किया है तो वो डेफिनेटली आपको झूठ बोल रहा है। देखो फिन निफ्टी में हमने क्या डिसाइड किया था, फिन निफ्टी का चार्ट है बाईस हज़ार सौ का आपको टारगेट टू बताया था कि बाईस हज़ार सौ तक फिन निफ्टी जाएगा और बाईस हज़ार सौ ही इसके लिए रजिस्टेंस भी आपको बताया था कि यहाँ से हम सेल कर सकते हैं पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके। बाईस हज़ार एक सौ छत्तीस से फॉल आया और जो फॉल आया वो चार सौ पॉइंट्स का था, तो जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। जिन्होंने लास्ट वीडियो देखा होगा डेफिनेटली उन्होंने अच्छा मूव कैप्चर किया होगा। अब सवाल ये आता है कि कल का सेशन मार्केट में कैसा जाएगा, तो इसके लिए हमेशा की तरह शुरुआत करेंगे हम लोग ग्लोबल मार्केट के डेटा से। तो सबसे पहले नजर डालेंगे हम लोग निफ्टी के ऊपर। आप देखो निफ्टी के जो क्लोजिंग है वो ये बाईस हज़ार चार सौ पचहत्तर के लेवल पर, बाईस हज़ार चार सौ पचहत्तर का लेवल देखा जाए तो काफ़ी वीक लेवल है। सेंसेक्स में भी काफ़ी अच्छी खासी गिरावट है सात सौ पॉइंट्स, निफ्टी बैंक में गिरावट है तीन सौ पॉइंट्स की दिख रही है, बट एक्चुअल में गिरावट डे हाई से लगभग सात सौ पॉइंट्स की है, डबल पॉइंट्स आप कर लो। फिर निफ्टी के अंदर भी लगभग चार सौ पॉइंट्स के आसपास ही गिरावट है।
अब सवाल ये आता है कि नेक्स्ट जो हमारा मार्केट था यूरोपियन मार्केट, उसमें हम लोगों को कैसा सेशन देखने के लिए मिलेगा। तो इसके लिए हम लोग आते हैं यूरोप के बाज़ार में। आप देखो यूरोप में क्या हो रहा है, लंदन के अंदर पॉजिटिविटी के साथ बाजार क्लोज किया, पेरिस के अंदर भी 42 पॉइंट्स की तेजी रही, फ्रैंकफर्ट डैक्स जर्मनी यहाँ भी बाजार पॉजिटिव क्लोज किया। देखो यूरोप के बाजार में कोई दिक्कत नहीं है, इनका बाजार फिलहाल पॉजिटिव नोट के साथ क्लोजिंग देकर के गया है, जो कि फिलहाल हमारे बाजार के लिए एक अच्छा इंडिकेशन है। बट हमारा मार्केट कैसा जाएगा इसके लिए एक बार हम लोग एशिया के बाजार में आते हैं। देखो जापान के अंदर अड़तीस हज़ार के लेवल पर क्लोजिंग हुई है, थोड़ी सी गिरावट के साथ है। एक्चुअली में जो डेटा है दो मई के आसपास का है, तो इसको हम लोग हटा देते हैं। हांगकांग में आप देखो यहाँ पर जो है करीब दो सौ अड़सठ पॉइंट्स की तेजी थी। देखो हांगकांग के बाजार में तेजी है, बट हांगकांग के बाजार की तेजी से हमारा बाजार जो है कुछ खास ज़्यादा अफेक्ट होता नहीं है। अब चाइनीज़ मार्केट ये तो फिलहाल क्लोज ही है। हांग एशिया के बाजार फिलहाल हल्के से नेगेटिव साइड में है, क्योंकि इंडियन मार्केट के अंदर ज़बरदस्त गिरावट हुई है। इसके बाद अमेरिकन मार्केट में कैसा ट्रेडिंग सेशन गया है, देखो अमेरिका में डाउ जोन्स के अंदर साढ़े चार सौ पॉइंट्स की तेजी हुई है, क्योंकि वहाँ का जो डेटा निकल करके आया वो पॉजिटिव था, जिसके चलते यहाँ पर ज़बरदस्त तेजी है। मानो ऐसा लगता है कि हमारे मार्केट में सेलिंग करके एफ ने अमेरिकन मार्केट को ऊपर चढ़ाया है। नैस्डैक में आप देखो दो परसेंट की तेजी है, और अगर कल हमारे बाजार के अंदर इस तरीके से तेजी होती है तो हमारा बाजार पूरा कल पलट सकता है। एस एन फाइव हंड्रेड इंडेक्स ये एक्चुअल पिक्चर दिखाता है, इसमें भी सवा एक परसेंट की मजबूती है। तो अमेरिकन मार्केट तो पूरे पूरे पॉजिटिव नोट के साथ ही क्लोजिंग देकर के गए हैं, यानी ग्लोबल मार्केट का जो डेटा है वो इतना खराब नहीं है जितना हमारे मार्केट के अंदर गिरावट हुई है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे गिफ्ट निफ्टी कहाँ पर ट्रेडिंग करता हुआ गया है। देखो गिफ्ट निफ्टी की जो क्लोजिंग हुई है चार मार्च दो सत्ताईस का है, बाईस हज़ार छः सौ तिरानवे के लेवल पर है, यानी बाईस हज़ार चार सौ पचहत्तर के आसपास की हमारी क्लोजिंग है। वहाँ से लगभग 200 पॉइंट्स की तेजी है, और जहाँ पर गिफ्ट निफ्टी क्लोज हुआ था फ्राइडे को, वहाँ पर पाँच बजे के बाद सवा सौ पॉइंट्स की तेजी के साथ क्लोजिंग हुई है। तो ये फिलहाल हमारे लिए अच्छी इंडिकेशन है। डैक्स के अंदर भी काफ़ी अच्छी खासी तेजी के साथ बाजार क्लोज हुआ, और अमेरिकन मार्केट तो हम लोग देख ही चुके हैं ज़बरदस्त तेजी के साथ क्लोजिंग हुई है। तो ग्लोबल मार्केट का ओवरऑल अगर आप मैप देखो तो फिलहाल पॉजिटिव साइड में है। इसके बाद हम लोग देखें करेंसी मार्केट में क्या चल रहा है। देखो डॉलर इंडेक्स के अंदर गिरावट है, जो कि हमारे बाजार के लिए फिलहाल एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। इसके बाद यूएसडी आईएनआर रुपया हमारा थोड़ा मजबूत हुआ है, यूएसडी जापान गिरावट है, और यूरो इससे हमें मतलब नहीं है। तो ओवरऑल अगर आप इस डेटा को देखोगे तो ये फिलहाल हमारे लिए पॉजिटिव साइड में है। बॉन्ड्स मार्केट की बात करें तो यूएस के 10 साल के बॉन्ड यील्ड के अंदर लगभग डेढ़ परसेंट से लेकर पौने दो परसेंट की गिरावट है, जो कि हमारे बाजार के लिए एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। इंडियन टेन ईयर्स की बॉन्ड यील्ड यहाँ भी गिरावट है, जो कि हमारे बाजार के लिए अच्छा इंडिकेशन है। जर्मनी के 10 साल के बॉन्ड यील्ड के अंदर भी पौने दो परसेंट से दो परसेंट गिरावट है, जो कि पॉजिटिव इंडिकेशन है। और यूके की बॉन्ड यील्ड में भी गिरावट है, यानी बॉन्ड्स मार्केट से बाजार को फिलहाल पॉजिटिव इंडिकेशन मिल रहा है। तो यहाँ तक तो बाजार ठीक है।
अब सवाल आता है कि हमारा मार्केट कल कैसा जाएगा, तो इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स होंगे जो कि इस हफ्ते आपको नज़र बना करके रखनी होगी। उन्हीं की बेसिस पर हमारे बाजार का मूड माहौल पूरी तरीके से डिसाइड होगा। क्या है वो फैक्टर्स, आइए देखते हैं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर। यहाँ पर 10 फैक्टर्स दिए हुए हैं जिन पर हम लोग को नज़र बनाकर रखनी है इस हफ्ते के लिए। सबसे पहला फैक्टर इस हफ्ते में रहेगा कॉर्पोरेट अर्निंग्स। देखो कॉर्पोरेट अर्निंग्स मतलब कि कंपनीज कुछ ऐसी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट डालती हैं निफ्टी के ऊपर और बैंक निफ्टी के ऊपर। तो ऐसी कंपनीज के रिजल्ट इस हफ्ते आने वाले हैं जिस पर हम लोग को नज़र बना करके रखनी है। निफ्टी फिफ्टी की अगर हम कंपनीज की बात करें तो कुछ ऐसी कंपनी है जैसे एल एन टी हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया, सिप्ला हो गया, आइशर मोटर, टाटा मोटर हो गया। इन कंपनीज के रिजल्ट आने वाले हैं जिसका इंपैक्ट हमारे मार्केट के ऊपर डेफिनेटली पड़ेगा। Non Nifty companies like Lupin, BPCL हो गया, HPCL, Union Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, यानी काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज के रिजल्ट इस हफ्ते आने वाले हैं। क्योंकि आपने देखा कि अप्रैल मंथ कंप्लीट हो चुका है, तो ऐसे में मई का महीना जो होगा वो बड़ी कंपनीज के रिजल्ट के लिए होगा। टाटा पावर का भी रिजल्ट आने वाला है। इन सभी का एनालिसिस हम लोग रिजल्ट का इंडिविजुअल वीडियोस के अंदर शेयर करेंगे और आप लोगों को तब तक के लिए वेट करना होगा। तो फर्स्ट फैक्टर के बाद सेकंड जो फैक्टर आता है वो है लोकसभा इलेक्शन। तो यहाँ पर कुछ और फेजेस में अब इलेक्शन की वोटिंग होने वाली है। थर्ड फेज का जो सेवन्थ मई को वोटिंग है उसका इंपैक्ट जो है बाजार के ऊपर पड़ेगा, कितना परसेंट वोटिंग हुआ और कितना परसेंट नहीं हुआ। इसके बाद ग्लोबल इकोनॉमिक डेटा जो है ये भी बाजार को काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट करेगा, बिकॉज ग्लोबल का यूके के जो नंबर्स आने वाले हैं, इसके अलावा यूएस का, चाइना का, पीएमआई का नंबर का डेटा आने वाला है और फेडरल की जो ओपन मार्केट कमेटी है उसकी बैठक का भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आने वाला है फेड की तरफ से। ये सारे इसके अपडेट्स हैं, आप लोग जाकर के एक बार गो थ्रू कर लेना क्योंकि वीडियो के अंदर इतना टाइम नहीं है कि सभी चीज़ों को हम लोग डिटेल में डिस्कस कर सकें। Domestic economic data, on the domestic front market participant focus on HSBC service PMI numbers for April six. तो एचएसबीसी के सर्विस पीएमआई के नंबर्स आने वाले हैं जो कि बाजार को काफ़ी हद तक डिसाइड करेगा कि किस डायरेक्शन में जाना चाहिए। इंडस्ट्रियल आउटपुट का डेटा आने वाला है फरवरी के उसका मार्च का, तो ये सारी चीज़ें जो है बाजार को इम्पैक्ट करेंगी। इसके अलावा एफआईएस का डेटा जो कि हम लोग ऑलरेडी अपने अकॉर्डिंग देख लेते हैं कि एफआईएस क्या करके गए हैं। टेक्निकल व्यू हम लोग टेक्निकली जाकर के देखेंगे कि मार्केट कैसा परफॉर्म करेगा। अब इसके बाद हम लोग नजर डाल लेते हैं एफआईएस और डीआईएस क्या करके गए हैं। देखो एफआईएस कैश मार्केट में बहुत भयंकर बिकवाली करके गए हैं और एफआईएस की वजह से ही हमारे मार्केट के अंदर गिरावट हुई है। डीआईएस ने चुल्लू भर सामान खरीदा है 690 करोड़ का, जिले पर नमक छिड़का है इन्होंने 690 करोड़ का माल खरीद के। अगर सामने से 2300 करोड़ का बेच रहे हैं तो कम से कम इन्हें यहाँ पर 3000 करोड़ का माल खरीदना होता, सो that कि हमारा मार्केट लाइफ टाइम हाई के लेवल्स को होल्ड कर पाता, बट ऐसा हुआ नहीं। इसके बाद आप देखो कैश मार्केट के साथ में इन्होंने अच्छी बात यह है कि इंडेक्स ऑप्शन में भी बिकवाली की है, जिसके बाद हमारा बाजार अगले दिन अगर गैप अप लेता है तो गैप अप के बाद भी पॉजिटिव जाने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं। अब यहाँ से आप देखो एफआईएस इंडेक्स ऑप्शन में सबसे ज़्यादा इन्होंने किस में बिकवाली की है और किस में खरीदारी की है।
देखो निफ्टी फिफ्टी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो हज़ार तीन सौ सत्तावन करोड़ की बिकवाली है, जो कि हमारे लिए पॉजिटिव इंडिकेशन है, पॉजिटिविटी के इंडिकेशन मिल रहे हैं। निफ्टी बैंक चार हज़ार चार सौ सत्तावन करोड़, जो कि फिलहाल हमें अपसाइड के इंडिकेशन देता है। अगर गिरावट होती है तो बाउंस बैक करने की क्षमता है। फिर निफ्टी थोड़ा वीक रह सकता है। निफ्टी मिड कैप जिसकी एक्सपायरी मंडे को है, यहाँ पर हो सकता है कि प्रीमियम आपका जो है खा जाए, क्योंकि साइडवेज चलाने के चांसेस हो सकते हैं कल के दिन। इसीलिए कुछ बड़ा ट्रेड खेलने की कोशिश मत करना, अदरवाइज हो सकता है कि बोथ साइड का प्रीमियम वो आपका खा जाए। इंडिया विक्स के अंदर उछाल है साढ़े आठ परसेंट का, और देखते ही देखते हम लोग दस से सीधा पंद्रह के आसपास आ चुके हैं, इसीलिए बाजार थोड़ा कॉशियस रहने की जरूरत है। बाजार आपको सरप्राइज मूव जरूर देगा, अपसाइड से अगर गिराया है तो बॉटम से रिवर्सल भी शानदार मिल सकता है। इसके बाद हम लोग यहाँ से नज़र डालेंगे डेटा में पीसीआर रेशियो हम लोगों को क्या इंडिकेट करता है। तो ये हम लोग आ चुके हैं सबसे पहले निफ्टी का डेटा। आप देखो नाइन, नाइन्थ मई का डेटा है, जिसके अंदर पीसीआर रेशियो 0.65 का है। पीसीआर के हिसाब से हम लोग ओवर सोल्ड की तरफ एक दिन में आ चुके हैं, क्योंकि एक दिन में जितना उन्होंने माल बेचा है उसके अकॉर्डिंग हम लोगों के लिए बाजार एक अच्छा अपॉर्चुनिटी दे सकता है बाइंग करने के लिए बॉटम पर। अब देखो बाजार में चांसेस क्या बन रहे हैं। सबसे पहले आप देखो बाईस हज़ार सात सौ, बाईस हज़ार सात सौ हमारे लिए इमीडिएट रेजिस्टेंस है कल के सेशन में, और इस हफ्ते अगर बाजार बाईस हज़ार सात सौ के ऊपर निकल के होल्ड कर लेता है देन उस केस में हम लोग बाईस हज़ार नौ सौ पचास की तरफ जा सकते हैं, और बाईस हज़ार नौ सौ पचास के बाद सीधा एक ही लेवल आता है जो कि मैजिकल लेवल होगा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का। तो बाईस हज़ार सात सौ हमारे लिए मेक एंड ब्रेक लेवल रहेगा। इसके बाद नीचे में आप देखो जो सपोर्ट मार्केट ने बनाया है वो है आपका बाईस हज़ार चार सौ का, जिसको बाजार ने रिस्पेक्ट किया लास्ट फ्राइडे सेशन में। तो बाईस हज़ार चार सौ और बाईस हज़ार तीन सौ पचास ये हमारा स्ट्रॉन्ग रिवर्सल का एरिया है। पचास पचहत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस लेकर रिवर्सल के प्ले कर सकते हैं। हो सकता है जितने भी कॉल लेटर्स हैं कल आपको ट्रैप नजर आए, और अगर बहुत ज़्यादा बड़ा गैप अप हो गया तब भी उस केस में हो सकता है कि आपको बाजार एक सरप्राइज डाउन साइड का मूव अगेन फिर से दे दे। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि ज़्यादा बड़ा गैप अप होगा तब भी हम लोगों को जो है सेलिंग साइड में एक बार ट्राई करना है। इसके बाद हम लोग आते हैं बैंक निफ्टी का डेटा। देखो बैंक निफ्टी में अगर हम यहाँ से सर्च करते हैं बैंक निफ्टी, ये है बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी का जो पीसीआर रेशियो निकल के आ रहा है वो भी इसका 0.64 के आसपास का है, जो कि फिलहाल हमारे लिए एक अच्छा इंडिकेशन है। इसके बाद थोड़ा जूम करेंगे और यहाँ पर देखेंगे सबसे ज़्यादा डेटा में क्या चेंजेस आए हैं। देखो बैंक निफ्टी में आप देखो तो इमीडिएटली इसको थोड़ा हम लोग जूम आउट कर लेते हैं क्योंकि नंबर्स हमको नज़र नहीं आ रहे हैं। देखो बैंक निफ्टी में अगर आप देखो तो बैंक निफ्टी में उनचास हज़ार पाँच सौ हमारे लिए अब एक बड़ा रेजिस्टेंस है, जिसके पार निकल के अगर हम लोगों को बाजार क्लोजिंग देता है देन उस केस में सीधा हमारे सामने एक ही लेवल होगा फिफ्टी थाउजेंड का। बट उससे पहले अभी हमारे सामने एक और रेजिस्टेंस है और ये है फोर्टी नाइन थाउजेंड का, सीधा सीधा बन चुका है फोर्टी नाइन थाउजेंड के लेवल का। सपोर्ट हमारे सामने क्या रहेगा? सपोर्ट हमारे सामने है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल का, जिसको बाजार ने लास्ट फ्राइडे सेशन में भी ब्रेक नहीं किया। तो अड़तालीस पाँच सौ हम लोग आते हैं तो बाइंग करेंगे और उनचास हज़ार पाँच सौ आते हैं तो वहाँ पर हम लोग सेलिंग एक बार फिर से कर सकते हैं। तो ये रेंज रहेगा बैंक निफ्टी का। इसके बाद हम लोग एक नज़र डाल लेते हैं यहाँ से, और ये होगा फिन निफ्टी के बारे में।
तो फिन निफ्टी के भी लेवल हम लोग इसमें निकालेंगे। फिन निफ्टी के पीसीआर रेशियो जो है आई होप वो भी 0.64 के आसपास होगा। यस, ये भी 0.65 के आसपास का है, जो कि फिलहाल ठीक है, ओवरसोल्ड की तरफ है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम लोग। अब यहाँ से हमारे लिए सपोर्ट क्या बन सकता है, तो सपोर्ट के लिए बाजार में जो फर्स्ट हमारे लिए सपोर्ट रहेगा वो रहेगा 21,700 का, क्योंकि बाजार ने लास्ट फ्राइडे सेशन में इसको रिस्पेक्ट किया है, तो 21,700 हमारे लिए सपोर्ट है। रजिस्टेंस क्या होगा, रजिस्टेंस हमारे सामने रहेगा इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास, नौ सौ का, इक्कीस हज़ार नौ सौ रजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर या इसके आसपास हम लोग खुल जाते हैं देन उस केस में हमारे सामने अगेन जो नेक्स्ट रजिस्टेंस होगा वो लास्ट फ्राइडे सेशन का हाई होगा बाईस हज़ार सौ के लेवल का। बाईस हज़ार नौ सौ के बाद सीधा जो रजिस्टेंस है बाईस हज़ार सौ के लेवल का ही निकल के आ रहा है। तो ये तो था ओआई डेटा। अब इसके बाद हम लोग चलते हैं टेक्निकल चार्ट के ऊपर। तो इसके लिए हम लोग आ चुके हैं टेक्निकल चार्ट पर। आप देखेंगे मार्केट ने जब इसको ब्रेक किया बाईस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर और पाँच सौ पचास का जो इंपॉर्टेंट रेंज था, जब मार्केट ने इसको ब्रेक किया तो ब्रेक करने के बाद वापस रिवर्सल लेने की कोशिश की, बट इसको ब्रेक नहीं कर पाया अगेन। देन उसके बाद जो है सपोर्ट लाइन के आसपास आके सेकंड जो सपोर्ट था बाईस हज़ार तीन सौ अस्सी और चार सौ बीस के लेवल का, इसी सपोर्ट के बीच में आकर के इसके ऊपर आकर के क्लोजिंग मिला है। अब मंडे को हो क्या सकता है, मंडे ऑनवर्ड सपोज मान लेते हैं मार्केट बाईस हज़ार चार छः सौ छियालीस के आसपास ओपन करता है, मान लेते हैं बाईस हज़ार छः सौ या छः सौ चालीस के आसपास यहाँ कहीं पर ओपन करता है। ओपन करने के बाद मार्केट अगर बाईस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर का सपोर्ट लेता है, ये बाईस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर का सपोर्ट रहेगा, तो हम लोग एक काम ये कर सकते हैं कि स्टॉप लॉस एक छोटा रखेंगे बाईस हज़ार पाँच सौ बीस के लेवल का। बाईस हज़ार पाँच सौ बीस के लेवल का स्टॉप लॉस रख के यहाँ से हम लोग अपसाइड के लिए प्ले करते हैं। तो अपसाइड में एक्सपेक्टेड जो लेवल कल के लिए आपको निफ्टी दिखा सकते हैं वो रहेगा बाईस हज़ार छः सौ पच्चीस का पहला लेवल, देन उसके बाद बाईस हज़ार छः सौ पचहत्तर दूसरा, एंड बाईस हज़ार सात सौ चालीस तक के लेवल भी आपको निफ्टी के अंदर पोटेंशियल है रिवर्सल में आपको दिखा सकता है। रजिस्टर्स क्या रहेगा, रजिस्टर्स हमारे सामने मंडे ऑनवर्ड्स एक ही है और वो है बाईस हज़ार सात सौ पिचहत्तर के लेवल का। इस लेवल के आसपास जब भी आएंगे एक बार हम लोग ट्राई करेंगे सेल के लिए, क्योंकि बाजार इस लेवल से एक और बार हो सकता है कि डिप दे और डिप में आपको जो है पचास से सौ पॉइंट्स आपको मिनिमम मिल जाए। स्टॉप लॉस यहाँ से जो रहेगा वो रहेगा बाईस हज़ार आठ सौ पच्चीस के लेवल का। तो ये तो थे आपके फिन निफ्टी के, निफ्टी के लेवल। देन इसके बाद हम लोग आते हैं बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी के जो लेवल्स हैं उसमें अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का हमारे लिए सपोर्ट अभी निकल करके आया था ओआई डेटा के बेसिस पर, जो कि काफ़ी डीप सपोर्ट है और उम्मीद करते हैं कि इतना बड़ा डीप सपोर्ट आपको लेने की ज़रूरत ना पड़े। देखो अड़तालीस हज़ार पाँच सौ इससे पहले भी हम लोगों ने मार्किंग की हुई है। अभी मार्केट ने क्या किया है, जो सेकंड सपोर्ट था, जो फर्स्ट सपोर्ट था, उसके नीचे आके क्लोजिंग दी है। बट अगर सपोज मार्केट में गैप अप होता है मंडे सेशन को और मार्केट मान लेते हैं कि उनचास हज़ार दो सौ ओपन करती है, अगर इस लेवल पर ओपन करती है तो अगेन मार्केट के लिए जो सपोर्ट बनेगा वो बनेगा अड़तालीस हज़ार सात सौ पचास का। स्टॉप लॉस हमारा रहेगा अड़तालीस हज़ार छः सौ का और हम लोग इस लेवल से अपसाइड के लिए प्ले करेंगे तो एक्सपेक्टेड है कि बैंक निफ्टी आपको मंडे सेशन ऑनवर्ड उनचास हज़ार चार सौ से लेके उनचास हज़ार छः सौ पचास प्लस तक के भी लेवल आपको दिखा सकता है। तो बैंक निफ्टी में भी पोटेंशियल है कि बैंक निफ्टी भी आपको एक अच्छा रिवर्सल देके जाए। इसके बाद हम लोग आते हैं फिन निफ्टी।
फिर निफ्टी के अंदर आप देखो तो यहाँ पर इसने जो सपोर्ट लिया है लास्ट फ्राइडे सेशन में वो एग्जैक्टली इक्कीस हज़ार सात सौ का लिया है। अगर मान लेते हैं कि मार्केट इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास के आसपास ओपन कर रहे हैं, अगर सपोज फिन निफ्टी इसके आसपास ओपन करते हैं तो हमारे लिए जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा इक्कीस हज़ार सात सौ साठ के लेवल का, और इस सपोर्ट के आसपास आने पर, सॉरी ये सपोर्ट रहेगा और स्टॉप लॉस हमारा इक्कीस सात सौ का रहेगा। इक्कीस सात सौ साठ के आसपास आने पर हम लोग अपसाइड के लिए जाते हैं तो अपसाइड में मार्केट जो है इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास तक जाने का पोटेंशियल रखता है। और अगर ज़्यादा बड़ा गैप अप होता है, सपोज मान लेते हैं कि मार्केट बाईस हज़ार पचास के आसपास ओपन करता है, तो उस केस में हम लोग खुलने के बाद पहले एक बार डाउन साइड के लिए प्ले कर सकते हैं। स्टॉप लॉस हमारा रहेगा सीधा सीधा बाईस हज़ार सौ के लेवल का। ये तो थे आपके फिन निफ्टी के लेवल। अब काफ़ी लोग ये भी कहते हैं सर जिसकी एक्सपायरी है उसके लेवल भी दो, तो ये हम लोग आ जाते हैं मिड कैप की एक्सपायरी। देखो मिड कैप में अगर आप देखो सबसे पहले इसका हम लोग चेक कर लेते हैं ओ आई डेटा हम लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है, क्योंकि अभी इसका ओ आई डेटा हम लोगों ने वहाँ पर नहीं देखा है, तो इसका हम लोग ओ आई डेटा यहाँ पर देख लेते हैं। देखो ओ आई डेटा में आप देखो हो क्या रहा है, 1150 के लेवल पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर कॉल अट्रैक्टिव है जो कि 19 लाख के आसपास है, और डेटा एडिशन भी 13 लाख के आसपास का हो रखा है। नीचे में सपोर्ट कहाँ पर बन रखा है हमारे पास, नीचे में सपोर्ट हमारे लिए है 1100 के लेवल पर स्ट्रेट फॉरवर्ड। 1100 तो जाने के चांसेस कम है। हाँ, अगर मार्केट में गैप अप होता है 1100 के ऊपर हम लोग ओपन करते हैं तो 1100 पे भी पुट राइटर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। हो सकता है कि 1100 का लेवल फिर हमारे लिए, 11100 का लेवल फिर हमारे लिए सपोर्ट बन जाए। इसीलिए अब उसके बाद हम लोग आते हैं टेक्निकल चार्ट पर। देखो चार्ट पर आप देखो हम लोग मान के चलते हैं कि मार्केट 11100 के आसपास ओपन कर रहा है, 11100 के आसपास ओपन करता है, तो उस केस में हमारे पास जो सपोर्ट बन रहा है वो है 11050 के लेवल का। अपसाइड के लिए हम लोग जाते हैं तो 11150 से लेके 175 तक के पोटेंशियल है कि आपको मिड कैप निफ्टी दिखाए। मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी के जो चांसेस है, एक्सपायरी मिड कैप के जो चांसेस है वो है आपके 11150 प्लस के लेवल के ऊपर। अगर ड्यूरिंग द मार्केट कोई बैड न्यूज़ आती है तब सिनेरियो चेंज हो सकता है, बट फिलहाल जो है एक्सपेक्टेशन यही है। सो आई होप आप लोगों के सभी डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। आज के लिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.